हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे idiom एंड phrases के नेक्स्ट पार्ट को। ट्वेंटी idiom एंड phrases हमने कंप्लीट किए थे हमारे लास्ट वीडियो में, आज हम ट्वेंटी और करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो है हश मनी। यहाँ पे देख सकते हैं आप हश मनी, इसका क्या मीनिंग होता है? इससे मतलब होता है कि किसी भी बात को छुपाने के लिए या गुप्त रखने के लिए जो पैसा दिया जाता है उसको कहते हैं hush money. Money given to someone to keep something secret, ये इसका मीनिंग होगा। अगला है इन ए नटशेल, इसका मीनिंग होता है संक्षेप में, यानी इन वेरी ब्रीफ फॉर्म। अगला है इन ब्लैक एंड वाइट, यानी लिखित में देना, इन प्रिंटेड और रिटन फॉर्म, ये इसका मीनिंग होगा। अगला है in full swing. In full swing का अर्थ होगा पूरे जोरों पर, यानी at the height of the activity. अगला है इन द ब्लूज, इसका अर्थ होता है दुख में होना या दुख या संताप में होना, तो इसको हम लिखेंगे इन डम्प्स डिप्रेस्ड। तो यहाँ इसका मीनिंग है इन डम्प्स डिप्रेस्ड। अगला है इन द लॉन्ग रन, यानी अनंत, अल्टीमेटली टाइप बोल सकते हैं इसको, ये होगा ultimately. Ultimately. In the nick of time, यहाँ एन आई सी के स्पेलिंग है, तो इसका अर्थ होता है ठीक समय पर, at the last possible moment. अगला है इन द सेम बोट, यानी कि ठीक यहाँ एक ही हालात में, इन द सेम बोट यानी sharing the same problems. Next है इन वोग। इन वोग का मीनिंग होता है प्रचलित या जो करंटली फैशन में है, तो वो हो जाएगा in the correct sorry in the current fashion. Next है ins and outs. Ins and outs का होगा विस्तृत विवरण, यानी इंट्रिकेसीज और कॉम्प्लिकेशंस या फुल डिटेल। फुल डिटेल यहाँ पे हम इसका मीनिंग लिखेंगे। अगला है आयरन हैंड या आयरन फिस्ट। तो आयरन को मजबूती से रिलेट किया गया है, यानी कड़ाई से, रिगरस कंट्रोल होता है ना, उसको बोलते हैं आयरन हैंड आयरन फिस्ट, तो ये हो जाएगा रिगरस कंट्रोल। नेक्स्ट है ईचिंग पाम। ईचिंग पाम का मतलब होता है रिश्वत लेने की आदत होना, तो ये हो जाएगा craving for, craving for bribe.
अब नेक्स्ट है हमारा इट्सी बिट्सी। इट्सी बिट्सी का मीनिंग होता है अत्यंत छोटा, वेरी स्मॉल या टाइनी। वेरी स्मॉल और टाइनी को बोलते हैं इट्सी बिट्सी। नेक्स्ट है jack of all trade and master of none. इसका अर्थ होता है कि एक ऐसा आदमी जो कोई भी काम में निपुण नहीं है लेकिन सारे कामों की थोड़ी जानकारी रखता है। तो इसको लिख देंगे हम a person who knows many different kinds of work but it is a master of none. अगला गिवन है जेल बर्ड। जेल बर्ड का मीनिंग होता है कि ऐसा व्यक्ति जो जेल में हो या फिर जेल में रह चुका हो, तो a person who is or has been confined to jail इसका मीनिंग होगा। अगला है जॉन्डिस्ड आई, ये हो जाएगा पक्षपातपूर्ण दृष्टिकोण, to look at something with a prejudiced view, यानी यहाँ पे हो गया to look at something with a prejudiced view. Next है जुडास किस, इसका मतलब होगा झूठा प्यार, फॉल्स लव। अगला है जंप टू ए कंक्लूजन, यानी बिना सोचे विचारे किसी नतीजे पे पहुँच जाना, यानी to to come to a conclusion, इसका हो गया to come to a conclusion prematurely. Next है कंगारूज कोर्ट, तो इसका मतलब होगा गैर कानूनी न्यायालय, यानी एन इलीगल कोर्ट। अगला है कीप वंस फिंगर्स क्रॉस, इसका मतलब होता है किसी अच्छी घटना के होने की कामना करना। कई बार हम करते हैं ना फिंगर क्रॉस, तो किसी अच्छी घटना के होने की कामना करना, तो इसका यहाँ पे हो जाएगा टू वेट एक्सपेक्टेंटली, इसका मीनिंग होगा। तो ये हमने कवर किए आज के वीडियो में twenty idiom and phrases, twenty से पहले कर चुके हैं तो टोटल हो गए हैं फोर्टी, बाकी के हम नेक्स्ट क्लासेस में करेंगे। सो, आपकी कोई भी क्वेरी हो वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। And thank you so much, have a nice day, keep sharing and keep watching.